नमस्कार, सुप्रभात, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल पे। तो उम्मीद करते हैं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे और आप सब लोग बहुत सेफ होंगे। लास्ट वीडियो आपने देखा होगा, उसमें भी हमने वैक्सीनेशन कर करके आ गए थे। तो वैक्सीनेशन की आप कह सकते हैं साइड इफ़ेक्ट, आफ्टर इफ़ेक्ट या वैक्सीनेशन से रिएक्शन की नॉर्मली बॉडी में क्या हो रहा है। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, uttarakhand में सिर्फ Covishield ही वैक्सीन आ रही है, जहाँ तक कि मुझे जानकारी, क्योंकि वही अवेलेबल है। कॉमन इफेक्ट है वैक्सीनेशन की, जैसे फीवर आ जाता है आपको, उसके बाद बॉडी पेन होता है, थकान महसूस होती है, वीकनेस आती है। तो ये जनरली ये कॉमन इफेक्ट है, सब में आते हैं। हो सकता है किसी को फीवर आता है, किसी को नहीं आता। मतलब मतलब जनरली ये सिम्टम क्यों आ रहे हैं कि मतलब जैसे फीवर हो रहा है, बॉडी पेन हो रहा है और जो भी चीज़ें हो रही है। तो मैंने थोड़ा इसका बारे में पढ़ा था। तो वैक्सीन जो रिएक्ट करती है हमारी बॉडी में, जिसे कभी भी हमें वैक्सीन दी जाती है, तो वो क्या करती है, जो हमारी बॉडी वैक्सीन को एज आ एज आ ट्रीट करती है जैसी वो एज आ डिजीज़ है, जैसे वायरस है कोई, तो वायरस का एज अ डिजीज़ अगर हमारी बॉडी में जाएगा तो वो क्या करेगी, जो हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ होगी वो उससे लड़ेगी उस वायरस के जर्म्स को ख़त्म करने के लिए। तो जैसी जब वैक्सीन हमारे अंदर इंजेक्ट होगी तो हमारे सेम रिएक्शन, सेम प्रोसेस उसके साथ भी होगा। तो वैक्सीन के जो जर्म्स होंगे, जर्म्स कह सकते हैं वो पार्ट के लिए, तो उससे हमारी जो शरीर की एंटीबॉडीज़ होती है वो उससे लड़ेगी, वो उससे लड़ेगी उसको ख़त्म करने के लिए, ठीक है। तो वो ख़त्म करने के, तो इस वजह से जो हमारी बॉडी में वीकनेस और फीवर एक दो चार एक दो दिन चलता है, तो इस वजह से चलता है कि हमारी एंटीबॉडीज़ उस वैक्सीन के जो जर्म्स है, जिसको आप कह सकते हैं, उससे एज अ डिजीज़ की तरह रिएक्ट करेगी और उससे लड़ेगी। लड़ने के बाद उसको ख़त्म करके हमारी बॉडीज़ शरीर में एंटीबॉडीज़ डेवलप करेगी। जैसा नॉर्मली फीवर आता है या कोविड के बाद भी कहते हैं कि जब जिस जो रिकवर हो जाता है कि आपकी शरीर में एंटीबॉडीज़ जनरेट हो गई है, अब क्या बोलते हैं, अब आपको कुछ महीने तक आप रिकवर रहेंगे और अपना रेस्ट करिए, और एंटीबॉडीज़ डेवलप हो गई तो शायद दो तीन तीन महीना शायद कहते हैं, तीन या उस महीने तक आप में अब कोविड के चांसेस कम है, क्योंकि आपकी बॉडी शरीर में एंटीबॉडीज़ डेवलप्ड हो गई है कि आपको दोबारा कोविड नहीं हो। अगर बाई चांस हो भी तो वो आपके शरीर में इतनी एंटीबॉडीज़ है कि उससे लड़ सके। तो ये भी सेम उसी की तरह रिएक्ट करता है कि आपके शरीर में एंटीबॉडीज़ बना देता है कि अगर फ्यूचर में कभी कोविड वायरस अटैक करे तो वो एंटीबॉडीज़ उससे लड़ सके। तो जब मैंने वैक्सीन लगाई थी तो हाथ में हल्का सा पेन होता है, किसी को कुछ घंटे में वो पेन रिलीफ हो जाता है, किसी को दो दिन या एक दिन तक रहता है। वो जितना टीटी में टिटनेस में दर्द होता है इंजेक्शन लगाने के बाद उतना ही दर्द होता है। तो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा दर्द होता है, हाँ मतलब थोड़ा बहुत होता है। आप उसको जब जिस पार्ट में हाथ में आपका इंजेक्शन लगा आप उसको ज़ोर से दबाओगे तो तब थोड़ा दर्द होगा। पेन है, हाँ, लगाने के बाद धीरे धीरे आप उसको कह सकते हो हल्का नशा टाइप का जैसे चढ़ता है। नशा मतलब आपकी बॉडी सारी रिलैक्स हो जाएगी, ठीक है? आप जो पंच है, पंच बनाने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं बनेगा, वो इसलिए क्योंकि आपकी जो मसल्स है वो काफ़ी रिलैक्स हो जाती है और आपको उठाने में काफ़ी आलस आएगा, क्योंकि बहुत आलस आप फील करेंगे, एकदम आपका मन करेगा कि आप सोए रहें और कुछ चीज़ें ना करें, लेटे रहें, और वही करना चाहिए उस टाइम। और फिर धीरे धीरे जो मुझे आया था, मुझे फिर नाइट में फीवर आया था अराउंड मतलब 102 फीवर आया था 102 डिग्री। फिर उसके बाद मैंने जो इसमें मेडिसिन लेनी है डोलोपार सिक्स सिक्स फिफ्टी, वो आपको रिकमेंडेड रहती है जब भी आप वैक्सीन लगाएंगे, तो वो ली थी। उसके बाद कम हो गया था और मतलब तीन या चार बजे तक फीवर कम, मतलब ऐसा नहीं था कि पूरा उतर गया था, हाँ कम हो गया था, उससे 101 के आसपास आ गया था। और फिर जब मैं सुबह उठा, सुबह फिर सर में दर्द हो रहा था और थोड़ा फीवर था हंड्रेड के आसपास। और वो फिर मैंने फिर उसके बाद नाश्ता करने के बाद फिर एक और टैबलेट ली थी डोल डोलो सिक्स फिफ्टी की। फिर शाम तक वो सब कंप्लीट हो गया था और जो बॉडी पेन भी हो रहा था वो सब कंप्लीट रिलीफ हो गया था उससे। तो मैंने जितने से भी फीडबैक लिए, ओवरऑल सबके फीडबैक ऐसे यही आए कि हमें मतलब बॉडी पेन हुआ और एक दिन फीवर हुआ। एक दो रिलेटिव थे उनसे भी मैंने पूछा तो उनको भी एक दिन या मैक्सिमम दो नाइट तक फीवर आया। उसके कुछ उस टाइम तक जब तक आपके शरीर में एंटीबॉडीज़ डेवलप होती है तब तक आपको वीकनेस आती है, फीवर भी होता है। ये सारे सिम्टम इस वजह से आते हैं, बॉडी पेन। और जिसकी शरीर में एंटीबॉडीज़ जितना लेट बनती है तो रिकवर होने में हो सकता है उसको जैसे एक या दो दिन के अंदर, मैक्सिमम लोगों के अंदर दो या तीन दिन के अंदर एंटीबॉडीज़ डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। तो इस वजह से जो सिम्टम है एक से दो दिन ही रहते हैं। और किसी को जैसे फीवर नहीं आता है तो उसके शरीर में थोड़ा बहुत एंटीबॉडीज़ रहती है और बाकी जो नॉर्मल बॉडी पेन होता है और वो एक आध दिन में जब हट जाता है तो एंटीबॉडीज़ शरीर में बन जाती है। अल्कोहल या कोई भी प्रकार का नशा, स्मोक और वो चीज़ें मना होती है, ठीक है। और उसका मना करने का एग्जैक्ट रीज़न तो मुझे नहीं पता, लेकिन काफ़ी डॉक्टर अवॉइड करते हैं। लेकिन जो लोग करते हैं, मतलब जो लोग अल्कोहल और स्मोक और कोई भी प्रकार का नशा करते हैं, तो आप जब वैक्सीन लगाने जाए तो डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। वो मैंने पूछा नहीं क्योंकि मैं वो करता नहीं हूँ तो मुझे उसका रिक्वायरमेंट लगा नहीं। तो अगर आप जाएँ तो आप पूछ सकते हैं कि नहीं बता देंगे कि इसको क्यों नहीं लेना चाहिए। भी लेंगे तो कोई नुकसान तो उससे हो नहीं रहा है, तो अगर आप अवॉइड भी कर, कर सकते हैं तो कर लीजिए। कुछ लोगों के फीडबैक है तो मैंने अपने दोस्तों के या अपने रिलेटिव के या जो भी मेरी जानकारी में सर्कल में है सब, तो मैंने उन सब लोगों के फीडबैक लिए, वो मैंने आपको ओवरऑल बता दिया। और बाकी मैंने उनका पर्सनल व्यू भी लिया कि आप अपना एक छोटा सा वीडियो बना के मुझे भेज दीजिए, जो आप अपने रैंडमली आप अपने मन से जो आपको लगता है कि आपको सिम्टम आए हैं, क्योंकि एक मैं बताऊंगा तो मैं एक ओवरऑल तरीके से जनरलाइज बताऊंगा, आप अपना पर्सनलाइज व्यू दे दीजिए। तो उनके भी कुछ कुछ वीडियो मैंने सबके तो नहीं डाले, मैंने दो तीन लोगों के डाले हैं, तीन चार लोगों के, तो आप अब वो देखिए।
जैसे कि आपको पता है कि Covishield वैक्सीन हमने लगा ली है और हमने पहला डोज ले लिया है। इस डोज को लगाने के बाद थोड़ी बहुत हुई है, जैसे जिस दिन मैंने वैक्सीन लगाई उस दिन तो मैं नॉर्मल रहा, रात को काफ़ी ज़्यादा पेन हुआ। आप हैंड देख रहे हो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग हो गई। बाद हाई फीवर आया, मेडिसिन ली, फिर ली, अभी मैं थोड़ा ठीक फील कर रहा हूँ। को जड़ से हटाना है तो समझदार बने, वैक्सीन लगाएं, ज़रूर लगाएं, देरी ना करें, जल्दी जाएं।
हेलो फ्रेंड्स, हमने वैक्सीन लगा ली है और उसमें Covishield वाली लगाई हमने और लगाने के बाद हल्का सा सर घूम रहा था और हल्का हल्का बेचैनी और थकान सी महसूस हुई है और साथ में अच्छा भी लगा, ये लगा कि हमने एक जंग जीत ली है फर्स्ट डोज लगा करके। और आप सभी दोस्तों से भी निवेदन है, आप सभी लगाएं और अपने आप को अच्छा अच्छा महसूस कराएं। धन्यवाद।
वैक्सीन की पहले डोज के बाद हल्का बुखार आया, अब बिल्कुल फिट हूँ। आप भी जाएं और वैक्सीन लगाएं।
जो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको कुछ लगता है कि वीडियो अच्छी नहीं लगी तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं और नीचे कमेंट भी बता लिख सकते हैं कि आपको क्यों नहीं पसंद आई। और बाकी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। नई वीडियो में फिर से करेंगे आपके साथ मुलाकात, तब तक के लिए धन्यवाद। सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और वैक्सीन ज़रूर लगाइए।